Hello friends, all of you, good morning. I am DHARMENDRA SIR. Today discuss COORDINATE GEOMETRY. तो COORDINATE GEOMETRY में हमने आपको डिस्टेंस फार्मूला, डिस्टेंस फार्मूला का कंसेप्ट बता दिया हूं, सेक्शन फार्मूला क्या होता है उसके कंसेप्ट बता दिया हूं, मिड पॉइंट का कंसेप्ट बता दिया हूं और सेंट्रोइड के बारे में हमने एक्सप्लेन कर दिया हूं। ओके, तो आज इन सारे पॉइंट को हम समराइज कर लेते हैं, एक जगह लिख लेते हैं कि सेक्शन फार्मूला, सेक्शन फार्मूला में दो, दो टाइप का डिवीजन होता है, एक एक्सटर्नल डिवीजन, इंटरनल डिवीजन। तो आपके सिलेबस में क्या है, इंटरनल डिवीजन है, एक्सटर्नल डिवीजन नहीं है, इंटरनल डिवीजन है। तो हम इंटरनल डिवीजन का ही फार्मूला लिख देता हूं। तो सेक्शन फार्मूला, सेक्शन फार्मूला, ओके, तो सेक्शन फार्मूला क्या होता है, मान सपोज ए दो पॉइंट है, सॉरी ए आपका, ए का COORDINATE है x one comma y one and B का COORDINATE है x two comma y two, okay, और ए पॉइंट एम ए पी है, इसका COORDINATE एच कॉमा के है, ए एम है और ए एन है, हमने इसको ऐसे बोला था और इसको ऐसे, ओके। तो आपके पास COORDINATE ऑफ पी आ जाएगा, पी का COORDINATE क्या हो गया, m x two plus n x one upon m plus n, and y का m y two plus n y one upon m plus n. तो एक COORDINATE ऑफ सेक्शन फार्मूला से एक COORDINATE ऑफ पी आ गया, ओके। तो इस पॉइंट को आप ध्यान में रखे रहिएगा। ये जो ए बी लाइन सेगमेंट है उसको एम और एन रेशियो में डिवाइड कर रहा है कौन, पी पॉइंट, ओके। तो ए बी लाइन सेगमेंट को P divide M ratio is to N, okay. तो COORDINATE of P, this is section formula. And second point आता है मिड पॉइंट, ओके। तो मिड पॉइंट फार्मूला क्या होता है, mid point, mid point, mid point formula, okay. तो मिड पॉइंट फार्मूला क्या होता है, देखिए ये लाइन हो गई, लाइन सेगमेंट है ए बी, इसके मिड, मिड पर डिवाइड करेगा, दोनों के मिड पॉइंट पर डिवाइड करेगा, ओके। तो इसके लिए फार्मूला आता है, इसका पी का COORDINATE अगर निकालेंगे, अगर इसका COORDINATE एच कॉमा के है और ये दोनों line sorry A B segment को कहां डिवाइड कर रहा है, कहां कट कर रहा है, मिड पॉइंट पर, मींस इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है। तो इसका x one comma y one and x two comma y two, तो COORDINATE ऑफ मिड पॉइंट अगर लिख देते हैं, COORDINATE, COORDINATE of mid point, mid point means P, P का COORDINATE मीन्स P क्या है उसका मिड पॉइंट है, तो x2 plus x1 upon 2, y2 plus y1 upon 2, this is the coordinate of mid point. Okay, तो ये मिड पॉइंट का COORDINATE हो गया। एंड थर्ड आता है सेंट्रोइड। तो सेंट्रोइड का COORDINATE हम यहां लिख देता हूं, सेंट्रोइड, सेंट्रोइड का फार्मूला, फार्मूला सेंट्रोइड का फार्मूला क्या होता है, सेंट्रोइड फार्मूला। तो अगर हम सेंट्रोइड का फार्मूला के बारे में बात करते हैं तो सेंट्रोइड में क्या देखते हैं, एक ट्रायंगल होता है, ए ट्रायंगल बन गया, ओके, और ए का COORDINATE x one comma y one and B का COORDINATE x two comma y two and C का COORDINATE x three comma y three. Okay, तो अगर हम सेंट्रोइड का फार्मूला लिखेंगे, सेंट्रोइड का फार्मूला क्या हो जाएगा, ब्रैकेट में लिखेंगे x one plus x two plus x three upon three and y one plus y two plus y three upon three. तो this is the, this is the coordinate of centroid. तो सेंट्रोइड का क्या होगा, x one plus x two plus x three upon three, y one plus y two plus y three upon three. तो इस तरह से हमने आपको मिड पॉइंट के बारे में बताया, सेंट्रोइड के COORDINATE बता दिया एंड सेक्शन फार्मूला। तो ये सारे आप पॉइंट को ध्यान में रखे रहेंगे। तो COORDINATE ऑफ सेंट्रोइड है, क्या है, COORDINATE ऑफ सेंट्रोइड, इसको हम बोलते हैं, आप समझ x one plus x two plus x three upon three, y one plus y two plus y three upon three, this is the coordinate of centroid, this is the coordinate of mid point और this is the coordinate of section formula. तो इस तरह से हमने आपको ये तीन पॉइंट आपको याद करने के लिए दिया है, आप अपना ये तीनों पॉइंट याद करके रखे रहेंगे। अब हम लोग इससे रिलेटेड बाकी सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ओके, तो आइए come to solve the problem which practice set हम शुरू कर रहा हूं। तो मैं सोच रहा हूं कि इस प्रैक्टिस सेट में कुछ क्वेश्चन मैं सॉल्व करूंगा और कुछ क्वेश्चन आप सॉल्व करेंगे। तो इवन नंबर मैं सॉल्व करूंगा और नंबर सॉरी और नंबर मैं सॉल्व करूंगा, इवन नंबर आपको होमवर्क सॉल्व करने के लिए दूंगा। तो आइए हम लोग कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं। तो first of all I am going to rough the board. Okay, तो आइए हम लोग प्रैक्टिस सेट या एक्सरसाइज भी बोल सकते हैं, प्रैक्टिस सेट भी बोल सकते हैं। तो हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ओके, तो मैंने पहले बोर्ड को रफ करता हूँ एंड क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है, this is the question number one. Okay, तो पहले क्वेश्चन नंबर वन क्या है कि क्वेश्चन, तो क्वेश्चन फर्स्ट है, क्वेश्चन नंबर वन कि find the coordinate of point P if P divide the line segment joining the point A and B in the ratio two is in the ratio two is to three. Okay, तो आइए हम लोग सॉल्यूशन देखते हैं। सॉल्यूशन, सॉल्यूशन इसका, this is the line segment, this A, A equal to कितना दिया है वन कॉमा, ए इक्वल नहीं बोलेंगे, COORDINATE ऑफ ए, तो COORDINATE ऑफ ए कितना दिया वन कॉमा सेवन एंड बी का COORDINATE आपको दिया है फोर कॉमा माइनस थ्री। तो ए का COORDINATE आपको दिया है, बी का COORDINATE दिया है वन कॉमा सेवन, बी नहीं, ए का COORDINATE minus one comma seven, B का COORDINATE four comma minus three. अब एक पॉइंट पी है, this is the point P, इसका COORDINATE h comma k zoom कर रहा हूं, इसे टू रेशियो एम में मीन्स थ्री में डिवाइड किया, तो m equal to two, n equal to three. Okay, तो आपको सेक्शन फार्मूला पता है ये किस टाइप के डिवीजन है, इंटरनली। तो आपको आपके सिलेबस में इंटरनली ही डिवीजन है, तो आपके जो सिलेबस है उसमें इंटरनली डिवीजन है, तब यहाँ पर क्या अप्लाई कर सकते हैं, सेक्शन फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो सेक्शन फार्मूला क्या होता है, सेक्शन फार्मूला, सेक्शन फार्मूला आपको याद होना चाहिए। Section formula m x two plus n x one upon m plus n x coordinate के लिए, और y m y two plus n y one upon m plus n. Okay, तो ये हो गया आपका सेक्शन फार्मूला। तो आइए फाइंड द COORDINATE, हम लोग COORDINATE निकाल लेते हैं। ओके, या यहीं पर सॉल्व कर लेते हैं। ए एच, एच के लिए सॉल्व करता हूं, तो एच के लिए सॉल्व करता हूं तो क्या होगा, m x two plus n x one upon m plus n equal to Two into x two four plus three into x one minus one upon two plus three. तो इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास आ गया कितना, eight minus three upon five, तो five upon five equal to one. तो फाइव अपॉन फाइव कितना हो गया, वन हो गया। This is the COORDINATE of H. K के लिए, सॉरी, हम्म, के के लिए क्या होता है, M Y two plus N Y one upon M plus N, तो equal to M two into Y two minus three, Y two कितना आया minus three plus N three into Y one equal to seven upon two plus three. Okay, तो minus three plus twenty one upon five, तो के equal to what, eighteen upon five. Okay, तो क्या पूछा था, किस डिवीजन क्या है, तो फाइंड द COORDINATE, तो COORDINATE हमारा निकल गया, तो फाइंड द COORDINATE, तो COORDINATE equal COORDINATE of P, COORDINATE of P equal to what, one comma eighteen upon five. तो इन दिस वे आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो सेक्शन फार्मूला आपको याद होना चाहिए, सेक्शन फार्मूला से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखता हूं। Question number, which question, okay, तो क्वेश्चन नंबर टू लेते हैं। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर मैंने बोला था प्रैक्टिस सेट है ना, 5.2 हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, तो 5.2 प्रैक्टिस सेट का प्रैक्टिस सेट लिख देता हूं, प्रैक्टिस सेट 5.2 है। ओके, तो इसका हम लोग क्वेश्चन नंबर वन ले लिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, this is the question number third. तो क्या है question number third, find, find the COORDINATE in which point, find the, find the ratio, find the ratio in, in which, in, in which point, in which point t, t का क्या दिया है, minus one comma six divide, divides, divides the line, line segment, line segment joining, joining the point, joining the points P, P का COORDINATE minus three comma ten and Q का COORDINATE है आपको six comma minus eight. Okay, तो इस क्वेश्चन को क्या बोला है कि फाइंड द रेशियो, इसमें क्या बोला है, find the ratio in which, in which, in which the point T minus one comma six divide the line segment, line segment joining the points P and Q. Okay, तो आइए पहले हम क्या कर लेते हैं, पहले P and Q draw करिए। दिस इज द पहले solution, solution, okay, this is the solution. हम लोग पहले सोल्यूशन लिख लेते हैं। तो फिर हमने क्या किया, ये लाइन ड्रॉ किया। This is the line P, P का COORDINATE कितना है minus three comma ten and Q का COORDINATE दिया है six comma minus eight. This line segment है। ओके, P और T एक पॉइंट है, ये T है जिसका COORDINATE दिया है माइनस वन कॉमा सिक्स और इसको M और N के रेशियो में डिवाइड कर रहा है। किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है, M और N के रेशियो में डिवाइड कर रहा है। ओके, तो M और N के रेशियो में डिवाइड किया रहा है, तो हम क्या ए T है लाइन, लाइन सेगमेंट PQ को M और N के रेशियो में डिवाइड कर रहा है, तो हमें यही M और N फाइंड करना है। ओके, हमें M और N फाइंड करना है। तो चलिए तो लिख लीजिए फॉर्मूला क्या होता है, section eighty minus one equal to क्या लिखे, M X two, X two X one, X one Y one, X two Y two into six plus N minus three upon M plus N. एक ही COORDINATE से हम रेशियो निकाल सकते हैं। ओके, तो इधर क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो minus one M plus N equal to six M minus three N, तो this imply minus M minus N equal to six M minus three N. Arrange कर लीजिए लाइक टर्म को, तो this imply minus minus N plus three N equal to six M plus M, तो दिस इम्प्लाई कितना two N equal to seven seven M. Okay, या हम लिख सकते हैं M upon N equal to two upon seven. तो किस रेशियो में डिवाइड करा, M ratio N equal to two ratio seven. तो ये आपका आंसर हो गया two upon two is to seven. तो लाइन सबने इसको टी डिवाइड करेगा किसमें, टू इज टू सेवन में। ओके, तो क्वेश्चन नंबर थर्ड हो गया। ओके, अब क्वेश्चन नंबर हम फाइव फोर्थ आपके लिए होमवर्क, हम क्वेश्चन नंबर फाइव ट्राई कर रहे हैं। ओके, तो first I am going to rough the board and then आप इसको अच्छे तरीका से अपने नोटबुक में मेंशन कर लीजिएगा। ओके, तो just I am going to rough the board. Okay, तो क्वेश्चन नंबर फाइव, तो this is the question number five. तो now solve the question number five. Okay, this is the question number five कि find, find the, find the ratio in which the point P K comma seven divide the segment joining the A and B and also find the what? Also find the K. Okay, तो आइए write the solution. Solution, this is the solution. This is the line segment AB. This is the line segment A, B. This is the coordinate of 1 comma 2, 1 comma 2, and this coordinate A, A equal to 8 comma 9, और ये P आपको दिया है, this is the P coordinate K comma 7. Okay, तो coordinate of, coordinate of K comma 7. Okay, तो ये आपका पॉइंट A हो गया और ये पॉइंट B है। ओके, तो A comma A, A है आपका A, A है आपका B, राइट। तो A and B पता चल गया। फाइंड द K, हमें K निकालना है। तो इस पहले K निकालने से पहले फाइंड द रेशियो, रेशियो निकालना है तो किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है हम एज्यूम करेंगे let point P divide the line segment AB is M is to N. Okay, तो let, let the point, point P divide, divide, divide the line segment, line segment AB is, is in the ratio, in the ratio कितना m is to n, m is to n में डिवाइड कर रहा है, तो इधर m इधर n, okay, m is to n में डिवाइड कर दिया। ओके, यहां तक तो आपको कोई समझने में प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा। एंड क्या फाइंड कर सकते हैं यहां पर, हमें कि, पीक में किसका कोऑर्डिनेट दिया है, y का कोऑर्डिनेट दिया है, तो y के CO-ORDINATE से मींस इसमें y के CO-ORDINATE से हम इधर वाले हम y का सेक्शन फार्मूला लगा लेंगे, वहां से हम m और n का वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो here this imply seven equal to क्या लिखेंगे, m y two plus m y two plus n y one upon m plus n. Okay, तो this imply seven m plus n equal to m y two equal to two m plus y one nine n. Okay, तो this imply seven m plus seven n equal to two m plus nine m. Okay, तो, तो लाइक टर्म अरेंज कर लीजिए, या this imply seven m minus two what two m equal to nine n minus seven n. Okay, तो this imply five m equal to which two n means therefore m upon n two upon five means therefore m is to n equal to two is to five. तो कितना आया ratio two is to five, two is to five में डिवाइड करता था। M इक्वल टू कितना हो गया, m इक्वल टू टू और n इक्वल टू फाइव। तो क्या हम k का CO-ORDINATE निकाल सकते हैं? Also find the coordinate of k. तो k इक्वल टू हम here write the k, तो k equal to what, k equal to m x two plus n x one upon m plus n. तो this imply k, k का जगह पर क्या अप्लाई करेंगे, k, तो k as it is m two into one plus five into five into eight upon two plus five. तो this imply k equal to two plus what forty upon seven. Okay, and, and this imply k equal to 42 upon 7 equal to 6. ये कैंसिल हो गया 6. तो therefore k equal to 6 and M is to M is to N two ratio seven. तो इन दिस वे हमने आपको क्वेश्चन नंबर फाइव एक्सप्लेन कर दिया। तो इस तरह से मैंने क्वेश्चन नंबर फाइव एक्सप्लेन किए। एंड अब क्वेश्चन नंबर सिक्स आप ट्राई करिए। आइए क्वेश्चन नंबर सेवन हम लोग सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, ओके, तो क्वेश्चन नंबर सेवन है find the, find the centroid of the, तो यहाँ question number here question number seven, find the centroid of the triangle whose vertices are given. Okay, तो वर्टाइसेस आर गिवन है, तो एक सेंट्रॉइड हमारे पास है, दिस इज द ट्रायंगल, हमने पहले एक ट्रायंगल बना दिया, this is the triangle. Okay, तो A B C coordinate is seven comma minus seven comma six, two comma minus two and eight comma five. Okay, तो पहले हम क्या करते हैं, I am going to rough the board, this is this side के रफ करता हूं एंड क्वेश्चन नंबर सेवन एक्सप्लेन करता हूं। ओके, तो यहां पर applied the section formula, sorry centroid, क्योंकि हमें सेंट्रॉइड निकालना है तो हम सेंट्रॉइड फार्मूला अप्लाई करेंगे। तो क्या होता है सेंट्रॉइड फार्मूला? सेंट्रॉइड फार्मूला क्या होता है? Centroid formula, this is the vertex, this is the, this is the vertex of A, vertex of B and vertex of C, and coordinate of A, coordinate of B and coordinate of C. Okay, तो सेंट्रॉइड फार्मूला क्या होता है? Here solution, solution है क्वेश्चन नंबर सेवन का सेंट्रॉइड फार्मूला। ओके, क्या होता है? X one plus x two plus x three upon three, y one plus y two plus y three upon three. Okay, okay, तो ये क्या है? Minus, minus x one y one, x two y two, x three y three. Okay, तो ये आपका हो गया x one y one, x two y two, x three y three. Okay, y three. Okay, चलिए अब यहाँ हमने एक्स वन वाई डिफाइन कर दिया, तो put the value of x one y one and x two y two. तो कोऑर्डिनेट क्या लिखेंगे? कोऑर्डिनेट ऑफ सेंट्रॉइड या centroid, coordinate, coordinate of centroid equal to क्या होगा, x one minus seven plus x two two plus x three eight upon three comma y one six y two minus two and y, y three five upon three. Okay, तो इक्वल टू कितना, टेन, टेन में से three, ten minus seven, three upon three comma ये कितना हो गया, what is four, four plus four plus five nine upon three. Okay, तो यहाँ से कैंसिल हो गया वन, एक कैंसिल हो गया थ्री, तो वन कॉमा थ्री। तो इस तरीके से इन दिस वे आप इस तरीका से सेंट्रॉइड ऑफ सेंट्रॉइड भी निकाल सकते हैं। तो आप किसी का सेंट्रॉइड निकालना है तो आप in this way find the centroid, तो आप सेंट्रॉइड भी निकाल सकते हैं। ओके, तो हमने आपको क्या बता दिया, section formula, mid point and centroid. Okay, अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर एट के बाद क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन सॉल्व करता हूं। तो आप अच्छे तरीके से इसको देख लीजिए, फिर हम क्वेश्चन नंबर नाइन सॉल्व करेंगे। ओके, तो इस तरह से हम प्रैक्टिस सेट 1.5.2 का question number one, question number three, question number five and question number seven explain कर दिया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में। तो पहले हम इसे रफ करता हूं, I am going to rough the board. बस एक पॉइंट और आपका इस सिलेबस में इस पॉइंट सिर्फ एक ही पॉइंट रह गया है स्लोप तक। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको स्लोप भी एक्सप्लेन कर देंगे। तो question number nine, what is the question number nine? Question number nine क्या है? तो आइए come to question number nine. Okay, तो this is the question number nine. ये क्या दिया है? एच, एच, ए, ए का CO-ORDINATE है, ए का CO-ORDINATE एच कॉमा नाइन, बी का CO-ORDINATE है ए का एच कॉमा माइनस सिक्स, नाइन नहीं, एच कॉमा माइनस सिक्स, और बी का CO-ORDINATE two comma three and C का CO-ORDINATE है minus six comma K. Are the, are the coordinates of the vertices of a triangle whose centroid is, centroid भी आपको दिया है क्या, one comma five, find H and K. आपको बोला है कि एच और के फाइंड करना है, find H and K. Okay, तो आइए write the solution. This is the solution. Okay, ये सोल्यूशन है, ये ट्रायंगल हम बना दिया, this is the triangle.
A B C, this is the mid point, this is the centroid, क्या है one comma five. Okay, and coordinate of A h comma minus six, B two comma three and C minus six comma K. Okay, तो हम फाइंड कर सकते हैं, क्या फाइंड करना है, h and k। Okay, तो फाइंड, तो क्या होता है आपको सेंट्रोइड, सेंट्रोइड दिया है वन इक्वल टू क्या होता है x one x two x three upon three, तो x one plus x two plus x three upon three, तो this imply one equal to x one h plus two plus minus six upon three, तो this imply three cross multiply h plus two minus plus into minus minus six, तो this imply what, three plus three equal to h minus four, तो this imply three plus four equal to h, तो therefore h equal to seven. This is the answer, h equal to seven. Okay, and then second क्या five, five equal to y one plus y two plus y three upon three, तो this imply five equal to y one minus six plus three plus k upon three, तो this imply five into three equal to what, minus three plus k, minus six plus three minus c minus three plus k k, तो this imply fifteen plus three equal to k, तो therefore k equal to eighteen, तो k equal to eighteen, तो COORDINATE क्या पूरा था k, तो therefore k equal to पहले h, तो therefore h equal to seven and k equal to eighteen, this is the your answer. तो इस तरह से हमने आपका क्वेश्चन नंबर नाइन एक्सप्लेन कर दिया। तो इस तरह से आप प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करिए, इसमें कुछ भी डाउट होगा तो आप मुझसे पूछ कर, पूछ, पूछ, पूछ सकते हैं। ओके, तो कुछ भी डाउट होगा तो आप मुझसे पूछ सक-, पूछ सकते हैं। तो इस तरह से हम क्या करते हैं कि इस वीडियो को यहीं कंप्लीट करते हैं, या एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं एक क्वेश्चन, सिर्फ वन क्वेश्चन।
क्वेश्चन देख लेते हैं, कोई सॉल्व करने जोग हो तो। ओके ओके, तो हम क्या करते हैं कि आज वीडियो को यहीं कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में इससे रिलेटेड बाकी और सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो ओके बाय, थैंक यू। मैं वीडियो को यहीं कंप्लीट करते हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और एक दो क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे इससे रिलेटेड, एंड लास्ट जो टॉपिक है स्लोप ऑफ लाइन उसको स्टडी कर लेंगे। Okay bye, thank you.